दोहजार साथ से दोहजार वारे तक बहुजन समाज पाल्टी इस पष्ट बहुमत से थी इस उत्तर पर्देश में पूर्ण मुद्थ Sozial economy क्यों कारण है उसका कुए उनकी बातों पर विश्वास खतम करने हैं तो एक आद योजन और इनकी पर बिलाज हो जाएगा इनका बी 15 साल करें उसके बस पागा जो दिया उसंयदे प्हांच अप पता हमें भी सब्सक्राइब को यह कंद्स कुछ लोगों को अभी पता नहीं चल पाई है अब पता चल जाएगी जो यह सोचते हैं फिरीकरासन मिल जाएगा उसी से जीवन कट जाएगा जो यह सोचते हैं कश्मीर फाइल देखने से देश बच जाएगा तो देखते रहेंगे जब एक दिन यह आ जाएगी हाला कि दो र जवान और खिसान के आपस में जगड़े हो तो वह वह लोगा जाएगा तरीका से होगा इलाज होंगे इने बता दिया है कोई अपने घमंड में ना रहे जवान भी आपस में लड़े आप तो सारे काम करें आप नहीं है अरे सब कुछ होगा दीरे दीरे तो एक दम सब काम होंगे या तो सरकार अपना काम कर ले भई ढंसु कोई काई सरे डरता और जन्ता किसी से नहीं डरती यह जन्ता का जन्मत है अगर जनमत मिला है तो उसका काम करा है जैसे भी लिया है ये सब को पता है ये और लोग बोलतो रहे हैं आप तो बोलने से भी बंद हो गए है आज का ग्यापंता संयुत किसान मौर्चा के आवान पर जो पिछले दिना हमने तेरे महीं ने लगातार दिल्ली के बौर्डराओं पर बैठ का धर ने दिये थे उसमें देश की सरकार ने तीन काले कानून तो वापिस लिए लेकिन जो MSP एक बड़ा विसे था उसके लिए कहा गया कि हम एक कमेटी बनाएंगे ये टेक्निकल मामले है एक कमेटी बनाने के बाद में किस तरीका से जारी की जाएगी उसको ले उनके दौरान कुछ किसान घायल हो गए हैं उनके लिए मौज़ा दिया जाएगा लेकिन कोई भी कारिये नहीं हो रहा उसको ले करके आज संयुक्त किसान मौर्चान ने वादा खिलापी दिवस्दिब मनाया और पूरे देश के डियम आफिसों पर डियम के दौरा लम में पावर तो हैं नहीं हमारा तो आंदोनन में पावर है और देश की जंता को जागरती करने में हम अपना पूरा योगदान दिये हुए हैं कि लोगों को ये समझना पड़ेगा जो लोग ये कहते थे कि अनरगल तरीका से यहां पर बैठे हुए हमने सरकार की बात मानत हुए आंदोनन समाप्त किये आज हमें ये लग रहा है कि MSP को सरकार कानूनी जामा नहीं पहनाना चाहती तो हमारे पास फिर वही रास्ता है आंदोनन तो आपका बिखर चुका है टुकडों में बढ़ गए आप लोग तो आप पर एक ही विसे है कि आंदोनन बढ़ चुका किस तरीका से बढ़ चुका आप बता दो आदे चुनाव लड़ लिए आदे पैसों को लेकर लड़ना आपस में चंदे के पैसे को बढ़ लड़ना ना कोई चंदे पर लड़ाई हुई हाँ लेकिन ये जरूरी है कर घर में बैठकर क्या हिसाब नहीं होता क्या जो आदमी घर में बैठ करके कहीं बोट दिया हैं और कोई बोट लेकर आया है उस पर चर्चा नहीं होती वो सारी चीज़ों पर चर्चा हुई और यह चर्चा कब इसे होता है लेकिन आंदोलन पहले भी मजबूत था आज भी मजबूत रहेगा जितने बहुमत से बीजेपी जीत रही है क्या किसी मीडिया बंदू ने ये पूछा था कि प्रदान मंत्री जी का आज मॉडल डाउन हो गया उन्हें इस तीपा दे देना चाहिए क्या सिस्टम बना रखा हैं हम लडाई लड रहे थे या हम चुनाब लड रहेते ही हम आज भी चुनाब लड़ने लड रहे हैं बोड देना अगर चुनाव लड़ना है तो इस देश का लोकतंतर कहता है बोड देने का आप तो बीजेपी को उखाडने में क्या 244 उखड़ी नहीं है बीजेपी, 70 सीट कम नहीं हुई, आप कैसे नहीं मानते हैं को उखड़ी नहीं है, कौन जीत गई, 70 सीट कम कर के, हम, अर कर दी हमने बढ़ी, अब तुम्हें सुनने में क्या क्या आ रहा है, कि नोवड़ा के तमाम गूजरों बीजेपी को बोड दिया, नहीं यहां ना गूजर की कोई बात नहीं होती है, यह बरादर का नाम नहीं होना चाहिए, हमारी जाती किसान है, हम ना गूजर है, ना ठाक में बोड़ डालता राजनितिक होता है, अब तुम्हें खूल के नहीं दीक रहे, खूल के नहीं दीक हुए, जो लोगोंने ये कहा है, हम पांच साल राशन फ्री देंगे, हम राशन को फ्री दिलवाने की कोइसिस करेंगे, जनोंने कहा है, हम पांच साल बिजली Corn良 दे हम दर करने नहीं करेंगे जो जो Inha moderate है हम संकल्भ पत्र में संकल्भ लेते हैं हम उसको लागू कराएंगे और ये तो या कि हुझ नहीं कह रहे हैं भई ये जितनी भी राइजितिक पार्टि ये चेह रही है पंजाब में अर्विंद केदरिवाल कह रहे हैं हम 300 यूनिट बिजली फिरी देंगे अगर वो नहीं देंगे तो क्या हम आंदुलन नहीं करना चाहिए यहां पर योगी जी कह रहे हैं हम 5 साल तक रासन फिरी देंगे अगर वो नहीं देंगे तो क्या हम आंदुलन नहीं करना आपको नहीं लगता भी जो ग्यापन वापन दे रहां फॉर्मल्टी पूरी कर रहें टाइम पास कर रहें जो तेरह मेहने किसानों अपने हैं जान गवाई यह बस उसकी फॉर्मल्टी चल लिए नहीं तो जाकर करके सेदे सीधे सीधे एक दम जगडाई कर दे कैसे हैं आप त सरकार को याद दिलानी जापन का मतलब यह होता है कि सरकार को यह पता चले है कि हम बिल्कुल एलर्ट बैठें है या तो हमारे काम करें जाने तो हमां दुनी के लिए ऑर है वरू को म Чтобы मीडिया के बारे में ज्यानकारी मध्स हम हैं हम पता कि क्याआं जगड़ा करा है मेडिया सू भी हम बताने जैसे साथ दिया तुम्हें भी पता हमें भी पता हो तुम्हें ना पता तुम्हें पता नहीं है क्या रास्ता निकलेगा रास्ता है अंदोला नांदोलन मजबूत होगा किसान और मजदूर मजबूत होगा तो सारे रास्ते निकलंगे रास्ते निका मोता कैसे जीती है पिसका लोगतंत्र है एगा लोगतंत्र खत्रे में है तो इसका पहला राइट आपका भी है आप भी अपने उसर ही दिहान करोो मीडिया वाले भी अपने अप से दिहान करो क्या चल चल रही है। कवी छैनल के डिवेट चलगे है। आप टी वी चैनल के नाम Ambos पता है। कियो नहीं इसकूल ऊता रहे हैं जो आुब हो और पर सरकार आती वो सारे काम कर देती उसके खिलाब भी लंग फार हम इसके खिलाब भी आंदोलन कर गए हम नहीं तोही हम आगी नहीं हम नहीं कही नहींगे हम नहीं कहा था हम तुम को सबक सिखाइंगे वह बिस्क्राइब का हम रहा हम्ने किशानों नहीं हम Нहीं हमने कही वहां के किसानों मेरे गन्य का पेमेंट हो जाएगा किस बात पर बोट ले लिए पांच साल तक सरकार बोट लेने का काम कर रही हैं वो सिर्फ लोगों को भैकाती हैं काम नहीं करती हैं एक बार चड़ती है काट की लगड़ी किसान हराएगा हम क्यों नहीं हरा सकते किसान हराएगा हाँ एक कि सरकार की हालत क्या थी कितने सांसत्ते आंदोलन हुए सब कहते थे क्या खतम हो जाएगी